Hello everyone, welcome to science explored. आज तक हमने बहुत से डिसीजेस के बारे में डिस्कस किया है, जैसे कि diabetes, cholera, jaundice, brain tumour, cancer और ऐसे और भी कई सारे डिसीजेस को हमने जान लिया है। अगर आने वाले दिनों में भी ऐसे और भी अलग-अलग टॉपिक्स आपको मेरे साथ डिस्कस करना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक इजीली पहुंच सके। और अगर आपको बायो से रिलेटेड किसी भी टॉपिक में डिफ़िकल्टी है तो आप उस टॉपिक का नाम कमेंट भी कर सकते हो। आज भी हम एक और disease को ही डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है hepatitis. इस वीडियो में हम hepatitis के कॉजेस, Symptoms, ट्रीटमेंट, डायग्नोसिस और Prevention के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले hepatitis kya hota hai ये समझ लेते हैं। Hepatitis is an inflammation of the liver, मतलब अगर किसी रीज़न से लीवर पे सूजन आती है तो उस कंडीशन को hepatitis कहा जाता है। इसमें लीवर प्रॉपरली उसका काम नहीं कर पाती है। वैसे तो लीवर ऐसे बहुत से काम करती है, बट इनमें से लीवर का एक काम है जो है बाइलिरुबिन नाम के येलो पिगमेंट को बॉडी से बाहर निकालना। बाइलिरुबिन ये ओल्ड आरबीसी के ब्रेकडाउन से प्रोड्यूस होता है, बट अगर लीवर ने उसका ये काम प्रॉपरली नहीं किया तो बाइलिरुबिन की लेवल बढ़ जाएगी और इस कारण पेशेंट के नाखून और आंखें ये येलो दिखाई देंगे। सो इसी कारण hepatitis को येलो जॉन्डिस भी कहा जाता है। Hepatitis होने का सबसे बड़ा कारण हो सकता है वायरल इन्फेक्शन, अल्कोहल कंज्यूमशन और साइड इफेक्ट ऑफ मेडिसिन। मतलब hepatitis virus के इन्फेक्शन से hepatitis हो सकता है, या फिर बहुत ज़्यादा अल्कोहल पीने से या फिर किसी मेडिसिन के साइड इफेक्ट से भी hepatitis हो सकता है। Hepatitis ये शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म भी हो सकता है। अभी हम देखेंगे types of hepatitis. Hepatitis के पांच टाइप्स हैं, जो है hepatitis a, B, C, D और hepatitis ई, जो अलग-अलग hepatitis virus से होता है, जिसे Viral Hepatitis कहा जाता है। कभी-कभी कुछ मेडिसिन ज़्यादा क्वांटिटी में लेने से भी लीवर डैमेज हो सकती है और hepatitis भी हो सकता है, जिसे ड्रग इंड्यूस्ड hepatitis कहा जाता है। अभी हम इन सारे hepatitis के टाइप्स को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले hepatitis A. Hepatitis A is the result of an infection with the hepatitis A virus और एच ए वी, मतलब ये hepatitis a virus के इन्फेक्शन से होगा।
ये disease इस virus के कंटेमिनेटेड फूड और वाटर से होगा या फिर अनवॉश फ्रूट्स और वेजिटेबल से भी हो सकता है। It is also transmitted through faeco oral route, मतलब इन्फेक्टेड पर्सन का वेस्ट मटेरियल अगर पीने के पानी में मिक्स्ड होता है या फिर इंसेक्ट से वो फूड को इन्फेक्ट करता है तो डायरेक्टली इन्फेक्टेड पर्सन के वेस्ट मटेरियल से ये नॉर्मल पर्सन को इन्फेक्ट कर सकता है। तो इस कंडीशन को फीको ओरल रूट कहा जाता है। hepatitis a virus ये जनरली छोटे बच्चों को अफेक्ट करता है, बट इसमें लीवर बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं होती है और इसका पेशेंट कम्प्लीटली क्योर भी हो जाता है। Now hepatitis E. Hepatitis E ये कुछ हद तक hepatitis a जैसा ही होता है और ज़्यादातर इसके पेशेंट एशिया और अफ्रीका में दिखाई देते हैं। hepatitis ई ये वाटरबॉर्न disease है और ये hepatitis ई virus के इन्फेक्शन से होता है। It is also transmitted through faeco oral route, तो फीको ओरल रूट से ये ट्रांसमिट होता है जैसे कि हमने hepatitis a में देखा है। It is generally not fatal, मतलब ये जल्दी क्योर हो जाता है। So most patient with hepatitis E recover completely, तो इसके जो पेशेंट है वो कम्प्लीटली रिकवर भी हो सकते हैं। But it is more serious in woman during pregnancy. तो जो अगर कोई प्रेग्नेंट वुमन है उसे अगर hepatitis ई virus का इन्फेक्शन होता है तो उसके प्रेगनेंसी के टाइम पे उसे कुछ कॉम्प्लिकेशंस को फेस करना पड़ सकता है। तो ये हुआ hepatitis ई। अभी हम देखेंगे hepatitis a और hepatitis ई को रोका कैसे जा सकता है, तो हम देखेंगे prevention. So use bottle water for brushing your teeth in high risk area, मतलब अगर कोई hepatitis के हाई रिस्क एरिया में है तो उन्होंने बॉयल वाटर यूज़ करना है for brushing and drinking. Also raw food avoid करना है, मतलब विदाउट बॉयल मीट और वेजिटेबल नहीं खाना है और कोई भी चीज़ खाने से पहले हैंड वॉश करना है और पानी पीने से पहले उसे बॉईल करना है या फिर प्यूरिफाइड वाटर ही पीना है। तो ये कुछ Prevention होते हैं hepatitis ई और hepatitis ई को रोकने के लिए। hepatitis a और hepatitis ई के Symptoms ये सेम ही होते हैं। इनके सिम्टम तीन फेजेस में डेवलप होते हैं। पहली फेज जिसे प्रोड्रोमल फेज भी कहा जाता है, तो इसमें क्या Symptoms होंगे, तो इसका पहला सिम्टम रहेगा fever, joint pain, rash and swelling. तो बॉडी पे ऐसे कुछ Symptoms दिखाई दे सकते हैं जैसे कि पेन होना, बॉडी पे रैश होना, स्वेलिंग आना। तो ये पहले फेज के Symptoms रहेंगे hepatitis a और hepatitis ई के। सेकेंड फेज के Symptoms रहेंगे फटीगनेस, मतलब थकान महसूस करेगी पेशेंट जो है वो थकान महसूस करेगा, उसे मसल पेन हो सकता है। एनोरेक्सिया मतलब ये ईटिंग डिसऑर्डर होता है, इसमें पेशेंट खाना खाने से इनकार करता है जिससे उसका वेट भी कम होगा। नेक्स्ट रहेगा वोमिटिंग, फीवर, कफ, पेट में दर्द और dark urine and light stool colour. Light stool colour मतलब जो वेस्ट मटेरियल है पेशेंट का उसका कलर फेंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बाइलिरुबिन नाम का जो पिगमेंट है ये लीवर बॉडी से बाहर वेस्ट मटेरियल से ही निकालती है, बट इस कंडीशन में लीवर प्रॉपरली काम नहीं कर रही है, सो इस वजह से पेशेंट का जो वेस्ट मटेरियल है, जो स्टूल है, वो लाइट कलर का हो जाएगा। और इसके थर्ड फेज के Symptoms रहेंगे जॉन्डिस, मतलब उसकी जो बॉडी है, स्किन है, आईज है, वो येलो कलर के दिखाई देने लगेंगे। तो ये थर्ड फेज रहेगी hepatitis a और hepatitis ई की। नेक्स्ट इसमें रहेगा nausea, vomiting, irritate skin, skin में इरिटेशन होगा, रैशेश होंगे और कुछ और भी Symptoms इसमें दिखाई दे सकते हैं। तो ये हुए symptoms of hepatitis A and hepatitis E. Now hepatitis A and E का डायग्नोस्टिक टेस्ट। तो सबसे पहले डॉक्टर पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री पूछेंगे, उसके बाद उसे फिजिकली चेक करेंगे और अगर उनको लगता है कि पेशेंट को hepatitis हुआ है तो कंफर्मेशन के लिए वो कुछ ब्लड टेस्ट रिकमेंड कर सकते हैं, जैसे कि ब्लड में hepatitis a virus के अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस हुई है या नहीं, ये इस ब्लड टेस्ट में देखा जाएगा। और hepatitis ई में एच ई वी ब्लड में देखा जाएगा, मतलब hepatitis ई virus ये ब्लड में देखा जाएगा और इससे कंफर्म हो जाएगा कि पेशेंट को hepatitis a हुआ है या फिर hepatitis ई हुआ है। तो ये हुआ डायग्नोस्टिक टेस्ट। अभी हम देखेंगे hepatitis b के बारे में इंफॉर्मेशन। सो hepatitis b virus के इन्फेक्शन से hepatitis b होगा। Hepatitis b virus ये कंटेमिनेटेड ब्लड, कंटेमिनेटेड नीडल और कंटेमिनेटेड सीरिंज से हेल्दी पर्सन में ट्रांसफ़र हो सकता है। ऑल्सो ये इन्फेक्टेड प्रेग्नेंट मदर से उसके आने वाले बेबी में भी ट्रांसफ़र हो सकता है। ये बाकी hepatitis के कंपैरिजन में हार्मफुल है। इसमें लॉन्ग टर्म लीवर इन्फेक्शन होगा और इसमें लीवर भी डैमेज हो सकती है। Next is hepatitis C. Hepatitis C ये hepatitis c virus के इन्फेक्शन से होगा, जिसे एच सी वी भी कहा जाता है। It is also transmitted through infected blood. अगर कोई इन्फेक्टेड ब्लड किसी हेल्दी पर्सन में ट्रांसफ़र होता है तो हेल्दी पर्सन को भी hepatitis c होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और इसमें भी जो मदर है, प्रेग्नेंट मदर है, अगर उसमें hepatitis c virus का इन्फेक्शन हुआ है तो उसके आने वाले बेबी में ये ट्रांसफ़र हो सकता है। मतलब hepatitis b और hepatitis c कुछ हद तक सेम ही है, तो इनके Symptoms भी सेम रहेंगे। तो सबसे पहला जो सिम्टम रहेगा, पहले लेवल का इनका सिम्टम रहेगा fever, joint pain, rash and swelling. Second level में इनका, अ, कुछ सिम्टम और बढ़ जाएंगे, वो रहेगा फटीगनेस मतलब थकान, मसल पेन, एनोरेक्सिया मैंने पिछले स्लाइड में बताया है, नौशिया, वोमिटिंग, फीवर, कफ, पेट में दर्द और dark urine and light stool colour. और थर्ड फेज में इनके Symptoms रहेंगे जॉन्डिस, नोजिया, वोमिटिंग और स्किन के ऊपर रैशेज। मतलब hepatitis a, ई, बी और सी के सिम्टम कुछ हद तक सेम ही रहेंगे, ठीक है। Now hepatitis D.
ये hepatitis का रेयर फॉर्म है। जो पर्सन hepatitis b से इन्फेक्टेड है उसे ही hepatitis डी के चांसेस होते हैं। So this is rare form of hepatitis and it is only found in people who are also infected with hepatitis B. Hepatitis D virus भी अदर वायरसेस की तरह लीवर डैमेज करेगा। Now symptoms of hepatitis D, तो इसका सबसे पहला जो सिम्टम है वो है जॉन्डिस, मतलब स्किन और आंखें ये येलो कलर के दिखाई देंगे, डार्क यूरिन, एब्डोमिनल पेन मतलब पेन, पेट में पेन होना, नौशिया विथ वोमिटिंग, उसके बाद कन्फ्यूजन। नेक्स्ट जो सिम्टम है वो है प्रूराइटस, मतलब खुजली, बॉडी पे खुजली होगी और फीवर। तो ये कुछ बेसिक Symptoms रहेंगे hepatitis डी के। अब hepatitis डी को डायग्नोज करने के लिए डॉक्टर ब्लड टेस्ट रिकमेंड कर सकते हैं जिसमें hepatitis डी virus का इन्फेक्शन हुआ है या नहीं, पेशेंट के ब्लड में वो virus दिखाई देता है, तो जिससे डॉक्टर को पता चलेगा कि पेशेंट को कौन से टाइप का hepatitis हो चुका है। लास्टली मैंने यहाँ पे एक ही स्लाइड पे सारे जो पांच टाइप के hepatitis है उसके कॉजेस मैंने यहाँ पे दिए हैं, तो ये पढ़ लो, आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। लास्टली यहाँ पे और मैंने एक स्लाइड बनाई है जो कि है causes of hepatitis non infectious hepatitis, मतलब virus के इन्फेक्शन से hepatitis नहीं हुआ है, तो इसके क्या कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो कारण है वो है अल्कोहल कंजम्पशन। अगर बहुत ज़्यादा अल्कोहल कोई लेता है तो उसे hepatitis हो सकता है, मतलब उसकी लीवर डैमेज हो सकती है। तो ये जो hepatitis है वो है नॉन इन्फेक्शियस hepatitis. लास्ट जो नॉन इन्फेक्शियस hepatitis है जिसका कॉज हो सकता है ऑटो इम्यून सिस्टम, मतलब अगर किसी की इम्यून सिस्टम उसके बॉडी के अगेंस्ट काम कर रही है, मतलब उसके जो हेल्दी सेल्स है, अगर लीवर के हेल्दी सेल्स है अगर उसे ही वो डैमेज कर रही है तो पेशेंट को hepatitis हो सकता है, जिसे हम नॉन इन्फेक्शियस hepatitis कह सकते हैं। लास्टली यहाँ पे मैंने कुछ प्रिवेंशंस दिए हैं। तो hepatitis रोकने के लिए वैक्सीन अवेलेबल है, तो hepatitis a के अगेंस्ट वैक्सीन है, उसके बाद hepatitis b को रोकने के लिए भी वैक्सीन है, and vaccine again hepatitis B can also prevent hepatitis D. अगर hepatitis डी को रोकना है तो उसके अगेंस्ट hepatitis b की जो वैक्सीन है वही उसके अगेंस्ट काम करेगी। And there are currently no vaccine for hepatitis C और ई। तो hepatitis c और hepatitis ई के अगेंस्ट कोई अभी तक वैक्सीन नहीं है, but hepatitis A, hepatitis B और hepatitis डी को रोकने के लिए वैक्सीन्स अवेलेबल है। तो ये हुए कुछ Prevention. तो हमारा वीडियो आज का यही तक था। अगर ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.